हेलो दोस्तों, हम सब ने बचपन में कार्टून्स तो देखे ही होंगे और बात जब भी कार्टून्स की आती है तो जहन में सबसे पहला नाम Tom and Jerry का आता है। Tom and Jerry की पॉपुलैरिटी कुछ ऐसी है कि आज भी यह पूरी दुनिया के सबसे फेमस cartoon में से एक माना जाता है। आपको बता दें कि Tom and Jerry के जनक जोसेफ बारबरा और विलियम हाना हैं और इस cartoon को पहली बार 10 फरवरी 1940 को टेलीकास्ट किया गया था। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि Tom and Jerry के पहले एपिसोड में Tom का नाम जेस्पर और Jerry का नाम जिंक्स था, लेकिन Tom and Jerry के क्रिएटर्स को जेस्पर और जिंक्स नाम कुछ जमा नहीं, जिसके बाद उन्होंने इस cartoon करेक्टर के लिए बेहतर नाम अपनी ही टीम से एक कंपटीशन के जरिए मांगा। बताया जाता है कि जोसेफ बारबरा और विलियम हाना की टीम में काम करने वाले एक एनिमेटर जॉन कार ने Tom and Jerry नाम सुझाया था, जिसके लिए इनाम स्वरूप उन्हें पचास डॉलर भी दिए गए थे। Tom and Jerry से जुड़ा एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि शुरू शुरू में Tom and Jerry को दोस्त दिखाया जाता था, लेकिन ऑडियंस को इसमें कुछ मज़ा नहीं आया, तो लोगों के इस फीडबैक पर ध्यान देते हुए इसके मेकर्स ने Tom and Jerry को आगे के एपिसोड में लड़वाना ही बेहतर समझा और मेकर्स की यह ट्रिक काम आई। सुनकर हैरानी होगी, मगर यह सच है। जिस ऑस्कर अवार्ड्स के लिए बड़े-बड़े कलाकार तरसते हैं, उससे Tom and Jerry को सम्मानित किया जा चुका है। इतना ही नहीं, यह सबसे ज़्यादा ऑस्कर अवार्ड जीतने वाली एनिमेशन सीरीज है। दोस्तों, Tom and Jerry की पॉपुलैरिटी को देखते हुए नासा ने अपने दो सैटेलाइट्स का नाम Tom and Jerry पर रखा हुआ है। टाइम्स मैगजीन में भी इसे सबसे लोकप्रिय एनिमेशन सीरीज के रूप में नामित कर चुका है। अब तक इसके कई एपिसोड और कई फिल्में बन चुकी है। Tom and Jerry ऐसे करेक्टर हैं जिनकी हरकतें किसी रोते हुए इंसान को भी हंसा देती है। दोनों एक दूसरे को परेशान करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। इनकी लड़ाई और शरारतों का कोई अंत नहीं है। तो ये था हमारा आज का video Tom and Jerry पर। कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।